आप सभी का स्वागत है exam tak यूट्यूब चैनल में। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स की डिमांड आ रही थी कि इस पे एक वीडियो बनाओ, तो मैं इस पे फाइनली एक वीडियो बना रहा हूँ। ये जो है फाइनल वीडियो, आपको पता चल जाएगा कि कब आने वाला है आपका एसएससी जीडी 2021 का जो एग्जाम हुआ था उसका रिजल्ट। ठीक है, यहाँ पर मैंने 2021 कर लूँगा। तो ये 2021 का जो अभी रिसेंट एग्जाम हुआ था नवंबर दिसंबर में, उसका रिजल्ट कब तक आएगा अभी मैं आपको इसके बारे में पूरी डिटेल दूंगा। ऑफिशियल रूप से आप लोग वो डेट मान के चलना, उसके आसपास में अगर सब कुछ ठीक रहा, कोविड वगैरह नहीं आया तो रिजल्ट ये लोग पब्लिश कर देंगे। ठीक है, तो ये मैं आपको जानकारी देने वाला हूँ। इस वीडियो को आप लोग एंड तक देखिए एंड साथ में इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर लेना। सबसे पहले तो आप लोग बेसिक जान लीजिए कि एसएससी जो है ना, ये कितना टाइम लगाती है। पहले मैं एम्प्लॉय होता अगर एसएससी में तो शायद मुझे भी पता नहीं होता कि कितना टाइम लेती है, बट हम लोग जो है ना एसएससी के एस्पिरेंट हैं, काफ़ी लंबे समय से एसएससी को बहुत ही क्लोजली नोटिस कर रहे हैं, तो इसकी हरकतें हमको पता है कि ये कब तक जो है हमको अपना जो है एग्ज़ाम का रिजल्ट दे सकती हैं। अभी मैं आपको बता दूं, टीयर वन के रिजल्ट में एसएससी ज़्यादा देर नहीं लगाती है। रिसेंट में जो सीजीएल का रिजल्ट आया था, अगर बात की जाए सीजीएल जो अगस्त में हुआ था, यहाँ पर अगर बात की उसका रिजल्ट भी काफ़ी जल्दी आ गया था। एंड उसका रिजल्ट अगर बात की जाए तो उससे पहले सीएचएसएल का आया था। एंड इन सभी एग्जाम जो ना ये अगस्त में हो गए थे, ये दोनों एग्जाम अगस्त में हो गए थे। एंड नवंबर दिसंबर में इनका रिजल्ट आ गया था। एक का तो नवंबर में आ गया था एंड तक, एंड एक का जो है दिसंबर स्टार्टिंग में आ गया था। मतलब अगर बात की अगस्त से तो सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, तीन ढाई तीन महीने में इनका रिजल्ट आ जाता है। अमूमन जो है अगर बात की जाए ढाई या तीन महीने में जो है एसएससी के रिजल्ट आ जाते हैं। एमटीएस का अभी तक आना रिजल्ट बाकी है। एमटीएस का रिजल्ट कब तक आता है? एमटीएस अगर बात करें दो नवंबर को एग्जाम फिनिश हुआ था, तो पूरा नवंबर मंथ, फिर दिसंबर ले लो दो, और फिर जनवरी, तो एमटीएस को भी तीन महीने हो जाएंगे। फरवरी के स्टार्ट में एमटीएस का रिजल्ट आ सकता है। ठीक है, मैं ये मानकर चल रहा हूँ। और एमटीएस का रिजल्ट क्योंकि ये बड़े एग्जाम है, इसमें ज़्यादा एस्पिरेंट बैठे हैं, तो एमटीएस के रिजल्ट के एटलीस्ट पंद्रह से बीस दिन बाद आपका जीडी का रिजल्ट देगा, पहले तो नहीं देगा। ठीक है, तो इसका मतलब क्या हुआ, आपका एग्जाम जो है पंद्रह दिसंबर सोलह दिसंबर के आसपास में ख़त्म हो गया था, तो ये पंद्रह दिन अभी आप लोग छोड़ो, जनवरी एक महीना, फरवरी दो महीना और मार्च आधा महीना भी मान लो, और ये पंद्रह दिन गिन लो। ठीक है, तो पंद्रह मार्च को आपको जो है तीन महीने कंप्लीट हो जाते हैं। और फरवरी के स्टार्टिंग, फरवरी के बीच में लगभग एमटीएस का रिजल्ट आएगा, तो पंद्रह मार्च के आसपास में आपका रिजल्ट आएगा। मतलब मार्च के मिड में आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि आपका रिजल्ट आएगा। अब आंसर की, की अगर कोई वेट करे तो आंसर की एसएससी ने कभी भी रिलीज कर ली है। आई होप कि आपने डाउनलोड भी कर ली होगी। अगर आपको नहीं पता कि कब आ गई तो इंटरनेट पे सर्च कर लेना, अभी आपको आंसर की मिल जाएगी शिफ्ट वाइज। बाकी पहले आपको जो है अपने खुद की मिल गई होती तो आप लोग आराम से चेक कर पाते। बाकी ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है, आंसर की आ चुकी है। एसएससी टीयर वन का रिजल्ट तो बहुत जल्दी दे देगा, उसके बाद तो भाई साहब इनका भरोसा जो है काफ़ी काम लेट होता है, फिजिकल वगैरह करवाने में लेट करेंगे।
बट अभी की सीन ये है कि आपका जो है मार्च में रिजल्ट आ सकता है। अभी आपको क्या करना है, वीडियो छोड़ के नहीं जाना, एक सेकंड आप रुक जाइए। अभी आपको क्या करना, अपनी स्टडी फर्दर कंटिन्यू रखनी है, क्योंकि एमटीएस का एग्जाम आपको पता है वापस से आने वाला है। कब आने वाला है? ये जून में होगा। और हमने इसके लिए स्पेशल सीरीज स्टार्ट किए हैं। हम S S C, C G L, C H S L और एम टी एस के पेपर जी के के सॉल्व कर रहे हैं इसी चैनल पर exam tak पर। साथ में डेली करंट अफेयर्स जिनको देखना है वो देखिए, जिनको वीकली रिवीजन करना है वो वीकली रिवीजन कीजिए, जिनको करंट अफेयर्स से कोई मतलब नहीं है, सिर्फ जी के स्टैटिक पढ़ना है, पॉलिटी ज्योग्राफी वगैरह, तो हमारा 2.0 चैनल है, नया चैनल, उसको सब्सक्राइब कर दो। और हमारा टेलीग्राम चैनल मस्ट ज्वाइन करना, वहाँ पर डेली क्विज चलती है फ्री, तो वो क्विज जरूर अटेम्प्ट करना, ये जरूर करना, स्टडी से दूर मत हो जाना एक दो महीने के लिए, क्योंकि आपका रिजल्ट आ देगा, ठीक है ना। ये काम उनका है, आपका नहीं है। तो यही था, आई होप आपको अच्छा लगा होगा, शेयर करना सबके साथ। जय हिंद, जय भारत।